जय हिंद साथियों, मैं दिलीप आप सभी का achievers online coaching में स्वागत करते हैं। आज हम लोग इस वीडियो में nagpuri lokkatha चोचा चरइ आउर राजा को पढ़ेंगे। ठीक है, ये लोक कथा आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है यदि आप आगामी होने वाले परीक्षा में नागपुरी लैंग्वेज रख रहे हैं तो। दोस्तों ये लोक कथा को आज हम लोग पूरे विस्तार से अच्छे से पढ़ेंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर करिएगा। और दोस्तों अंत में कमेंट करना ना भूलिएगा, आप लोगों का कमेंट से हमें बहुत ही ऊर्जा मिलता है। ठीक है, आप लोग कमेंट जरूर करिएगा, मैं फ्री में आप लोग को बिल्कुल फ्री में वीडियो दे रहा हूँ। तो दोस्तों आप लोग हमें प्रोत्साहित तो कर ही सकते हैं। ठीक है, कमेंट करके बता सकते हैं कि वीडियो कैसा लगा, तब जाके हमें वीडियो बनाने में अच्छा लगता है। ठीक है, चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों चोचा चरइ आउर राजा। एगो राजा रहे, उकर महल में चारों चगुर्दी ईटा से घेराल रहे, चारों अर्रा गछ रोपल रहे। एक राजा थे, ठीक है, उसके महल चारों तरफ ईटा की बाउंड्री से घेरा हुआ था और चारों अर्रा मतलब चारों किनार में गछ रोपल रहे, मतलब गछ मतलब पेड़ रोपा हुआ था। एक आंबा कर गछ कर ऊपर चोचा चरई अपन रहे ले खोता बनाए रहे और उकरे में रहत रहे। एक आम का पेड़ था, उसी में चोचा चरी, वही एक चिड़िया होता है, ठीक है, गौरैया शायद, ठीक है, वो रहने के लिए अपना घोंसला बनाई हुई थी और उसी में रहती थी। एक दिन चरई कने नी कने से कई ठो सोना का टुकड़ा लानलक से के राजा साहेब देख लेना। एक दिन चरई किधर से एक सोना का टुकड़ा लाई और उसको राजा साहब देख लिए। राजा अपन दू ठो नौकर मन के कहलें, अरे जावा तो ऊ आंबा गछ में ऊ चोचा चरई कर खोता दिसत है, हुआ चरई सोना का टुकड़ा के ले के राखे, उके जावा ले लानबा। राजा देख लिए, सोना का टुकड़ा लाई, उसको राजा देख लिए और अपना दू ठो नौकर मतलब दो कोई दो नौकर को आदेश दिए कि जा तो चिड़िया वहाँ पर सोना का टुकड़ा लाई है उसको लेके आना। नौकर मन उके उतराए के ले लान ले, मतलब नौकर सब राधे, राजा का आदेश लेकर वहाँ से सोना का टुकड़ा को उतरा कर ले आए और राजा के दे दिले। उसके बाद राजा को दे दिए। उके लेगल पाछे चरई राजा कर महल कर भीत ऊपरे बैठ के कहलक, मतलब कि सोना को जब राजा का नौकर सब ले लाए तो जो चिड़िया थी वो राजा का दीवार था उसमें बैठ गई और कहती है, अनकर धन विक्रम राजा, अनकर धन विक्रम राजा, मतलब दूसरे का धन में अपना हक जमा रहे हैं, इस तरह का कह रही है। राजा सुन के अनसाय गेलक, तब एक ठो नौकर के कहलें, अरे जा ले रखा सोना के, उ सार गोटे दिन इसने कहत रही। राजा ये बात सुन के अनसा गए तो अपने नौकर को कह रहे हैं कि जाओ सोना को ले रखना।
नौकर मन उकर सोना के लेके रख ले। नौकर सब राजा का आदेश लेकर वो सोना को वहाँ पर रख रखे घोंसला में। उ चरई खोता में सोना के देख के राजा के फिन कहे लागलक। जब अपना घोंसला में चिड़िया सोना को देखी तो कहने लगी, डर डरता डर मरे दे देलक, डर डरता डर मरे दे देलक। इस तरह से चिड़िया कह रही, मतलब राजा डर गए और इसको दे दिए। ईसन कहे कि सुन के राजा नौकर मन के चरई के मार लाने के लिए कहलक। इस तरह का बात सुनकर राजा चिड़िया को लाने के लिए, मार के लाने के लिए अपना नौकर सबको कहे। राजा कर बात के चरई सुन लेलक और कहलक, हाय रे राजा, दोसर कर बल के आपन बल कहे। अब राजा का बात को चिड़िया सुन ली और कहती है कि हाय रे राजा, दूसरा का बल को अपना बल कहे। राजा गुस्सा से तिलमिला गेलक। राजा जो है गुस्सा से लाल हो गए, पूरा तिलमिला गए। उठलक और राजा चोचा चरई के मारे के लिए कूदलक। राजा उठे और वो चिड़िया को मारने के लिए दौड़े। चरई फुर ले उड़ के दोसर डायर में जाए बैठलक। चरई उड़ गई और दूसरा डाल में जाके बैठ गई। राजा जोर से दोसर डायर बटे कूदलक और डायरे से टकराए के गिर गेलक। राजा उस डाली की तरफ दौड़ रहे थे और उस डाली से टकरा कर गिर गए। राजा के बेसे घाव लागलक, उठेको में उके तकलीफ होवे लागी। देख के चोचा चरई खिलखिलाते उड़ के दोसर दूर कर गछ में जाके बैसलक। मतलब कि राजा गिर गए तो चिड़िया भी देखकर खिलखिला कर मतलब खुशी से दूसरा डाली में उड़ गई और एक दूर का डाली में जाकर बैठी। नौकरों मन के हंसी अलग, मुदा डर से कोई नहीं हंसले। मतलब राजा के नौकर था उसको भी हंसी आया, लेकिन राजा के डर से कोई नहीं हंसे। तो दोस्तों ये था Nagpuri lokkatha चोचा चरई और राजा। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये लोक कथा से जितने भी प्रश्न आएगा, ठीक है, आप लोग अगर अच्छे से वीडियो को एक बार ही देख लेते हैं या तो एक बार में नहीं समझ दोबारा देख लेते हैं, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग का एक भी क्वेश्चन कहीं बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, छूटेगा नहीं। क्योंकि एक बार लोक कथा समझ गए तो फिर क्वेश्चन कहाँ से आएगा, इसी से आएगा, छूटने वाला नहीं है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड, जोहार साथियों।